हेलो ट्वेल्थ क्लास, हमने आपको जो numerical दिए थे एक्सरसाइज के, हम उन numerical को सोल्व करते हैं। हमारे तीन numerical थे 2.17, 18 एंड 19। तो हम 2.17 के ऊपर बात करते हैं। देखिए numerical में क्या कह रखा है। यहाँ कहता है the vapour pressure of the water is 12.3 kilo pascal at 300 kelvin. जो प्योर वाटर है उसका जो वेपर प्रेशर है वो 12.3 किलो पास्कल के बराबर है 300 केल्विन टेम्परेचर पे। Calculate the vapour pressure of one molal solution. यानी हमने एक सॉल्यूशन बनाया जिसकी मोलैलिटी है 1, तो हमने इस सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर निकालना है। तो मतलब हमें relative lowering of vapour pressure के अनुसार फॉर्मूला पता है। Relative lowering of vapour pressure का फॉर्मूला है पी वन नोट, ये प्योर सॉल्वेंट का हमारा वेपर प्रेशर है, और पी एस ये सॉल्यूशन का प्रेशर है, और ये प्योर सॉल्वेंट का, जो कि बराबर होता है mole fraction of non volatile solute के बराबर। एक्स टू यहां है नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट। तो यहां पर हमारे पास तो क्या दिया गया है, प्योर वाटर का वेपर प्रेशर दिया गया है जो कि 12.3 किलो पास्कल है। सॉल्यूशन का निकालना है हमने, इसकी मोलैलिटी दे रखी है, एक मोल एक किलोग्राम पानी में मौजूद है। तो मोलैलिटी से पहले मोल फ्रैक्शन निकालते हैं। देखिए calculation of X two from the molality. तो हमें मोलैलिटी से क्या पता लगा, एक किलो पानी जो है उसमें एक मोल नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट का है। तो एक्स टू बराबर होता है N two upon N one plus N two. तो एन टू पता लग गया, एक मोल हो गया है जो कितने पानी में मौजूद है, एक किलोग्राम पानी में मौजूद है। तो एक किलोग्राम पानी के हम मोल्स बना लेते हैं। एन वन हो गया वन थाउजेंड बाई एटीन। पानी का जो मोलिकुलर मास होता है वो अठारह होता है, तो इसके गिवन मास को हम मोलिकुलर मास से डिवाइड कर दें तो हजार बटे अठारह आया हमारा पचपन दशमलव पाँच, इतने मोल हुए वाटर के। तो एन वन पता लग गया, एन टू पता लग गया, फॉर्मूले में वैल्यू पुट करते हैं। एन टू की वैल्यू है वन, एन टू की वैल्यू वन और एन वन की वैल्यू फिफ्टी फाइव पॉइंट फाइव। तो हमारा एक्स टू कितना आया, one upon fifty six point five. इस वैल्यू को हम इक्वेशन, हमारी जो पहली इक्वेशन है यहां पर ये देखें ऊपर है एक्स टू, इसमें पुट करते हैं एक्स टू की जगह। तो एक्स टू की जो ये वैल्यू है हमने यहां पुट की, तो हमारी इक्वेशन हुई 12.3 जो कि पी वन नोट की वैल्यू है, माइनस में पी एस अपॉन में 12.3 बराबर हुआ एक्स टू की वैल्यू आई थी one upon fifty six point five.
यहाँ देखें, इनको अलग अलग सेपरेट कर लेता हूँ। 12.3 बाई 12.3 इससे काटा तो यहाँ वन आ गया, पी एस अपॉन 12.3 बच गया है यहाँ पर। अब यहाँ क्या किया हमने, पी एस निकालना है तो क्या करें, पी एस वाली टर्म को इधर ले आता हूँ और one upon fifty six by point five को इधर ले आता हूँ। तो हमारी इक्वेशन बन गई वन माइनस में one upon fifty six point five is equal to P S upon twelve point three. इसका एलसीएम लेते हैं तो इसका एलसीएम देखिए यहाँ पर fifty six point five minus one upon fifty six point five is equal to P S upon twelve point three. अब यहाँ पर देखें 56.5 में से वन गया तो 55.5 और अपॉन में था 56.5 is equal to P S upon twelve point three. तो यहाँ से हम पी एस की वैल्यू निकालते हैं, 12.3 को उधर ले जाते हैं तो पी एस आया 55.5 अपॉन 56.5 इंटू में 12.3। तो ये वैल्यू आई मल्टीपल करते हुए और डिवाइड करते हुए 12.808 किलो पास्कल हमारे पास सॉल्यूशन का प्रेशर हुआ। तो अगले numerical पे चलते हैं। हमारा जो अगला numerical है यहाँ पर वो क्या कहता है, अगला numerical कहता है calculate the mass of a non volatile solute जिसका मोलर मास दे रखा है 40 ग्राम पर मोल। तो यहाँ पर मास ऑफ नॉन वोलेटाइल यानी गिवन वेट कह सकते हैं आप, या गिवन मास निकालना है, which should be dissolve in the 114 gram of octane, जिसे 114 ग्राम ऑक्टेन में डिसॉल्व किया गया है और जिसकी वजह से उसका प्रेशर जो है रिड्यूस टू 80%, घटकर 80% रह जाता है। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं क्या दिया गया हमारे, हमें जो इक्वेशन पता है relative lowering of vapour pressure की, क्योंकि वेपर प्रेशर घट रहा है तो relative lowering of vapour pressure की इक्वेशन लगेगी P one naught minus P S upon में P one naught is equal to X two. X two का जो हमारे पास फॉर्मूला है वो है N two upon N one plus N two. तो ये तो एन टू की वैल्यू है W two by M two, ये एन वन की वैल्यू है W one by M one, plus में ये एन टू की वैल्यू है W two by M two. हमें दिया गया है परसेंटेज में दे रखा है तो प्योर का प्रेशर हमने मान लिया सौ, हंड्रेड परसेंट मान लिया, और उसका प्रेशर सॉल्यूशन का घटकर एटी परसेंट रह जाता है। डब्ल्यू टू निकालना है कि जो गिवन वेट या given mass non volatile solute का है क्या, उसका मोलर मास दे रखा है चालीस, एक मोल का मास है चालीस। हमारा जो सॉल्वेंट है उसका वेट दे रखा है एक सौ चौदह ग्राम। अगर हम ऑक्टेन का मोलिकुलर मास निकाल लें तो हमारे ऊपर देखें निकाल रखा है हमने, ऑक्टेन का फॉर्मूला होता है सी एट एच एटीन, आठ कार्बन आए, अठारह हाइड्रोजन, एक कार्बन का बारह होता है तो आठ कार्बन का हुआ छियानवे और अठारह हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन का एक तो अठ आठ हो गया अठारह, दोनों को जोड़े एक सौ चौदह। तो मतलब मोलर मास क्या है ऑक्टेन का एक सौ चौदह। फॉर्मूले में वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पर यहाँ पर देखें हमारे पास P1 note की जो वैल्यू है, P1 note की वैल्यू 100 माना है, माइनस में 80 बटे में 100 बराबर है W2 निकालना है बाय M2 दे रखा है 40, W1 114, W M1 114 जमा में W2 निकालना है बाय 40। तो यहाँ से देखें चौदह से चौदह, एक सौ चौदह से एक सौ चौदह कटा तो आ गया एक, और यहाँ हमारी equation I W two by forty upon में वन प्लस में डब्ल्यू टू बाई फोर्टी। अब यहाँ के हिसाब से देखें, अब सौ में से अस्सी गया बीस बटे सौ, इस इक्वेशन को मैंने पलट दिया, सौ को ऊपर ले गया, बीस को नीचे ले आया। तो देखो यहाँ देखिए सौ बटे बीस हो गया। उसी प्रकार मैंने इस इक्वेशन में भी क्या किया, इसको ऊपर ले गया, इसको नीचे ले आया। तो देखिए नीचे जो टर्म थी वो ऊपर से आ गई है, वन प्लस में W two by forty upon में डब्ल्यू टू बाई फोर्टी। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, एक बट इन दोनों को सेपरेट कर लिया, एक बटे में डब्ल्यू टू बाई फोर्टी जमा में W two by forty by W two by forty. W two by forty से W two by forty cancel हुआ तो यहाँ आ गया एक, यहाँ में क्या प्राप्त हुआ, एक प्राप्त हुआ। अब यहाँ ये हमें इक्वेशन प्राप्त हुई। तो देखो बीस से सौ को काटा तो आया पांच। यहाँ one upon W two by forty को मैं लिख सकता हूं forty by W two plus में एक ये रहा, इस एक को उधर ले जाता हूं, पांच में से एक घट गया तो आ गया चार, जो कि बराबर है फोर्टी बाई डब्ल्यू टू। चार बराबर हुआ forty by W two, W two की वैल्यू निकालनी है, डब्ल्यू टू इधर ले गए, फोर नीचे लाए तो कटकर आ गया दस, तो मतलब डब्ल्यू टू कितना आया, दस ग्राम हमारे पास आया।